बात करेंगे बायोकान लिमिटेट के बारे में प्रिवियस क्लोस की तरफ सबसे पहले हमारी नजर जाएगी 289 इसका प्रिवियस क्लोस था शुरुवात लगबग वही से होती है एक अंग्चड के 290 से पूरे दिन बर में कही पे भी एक टॉप लाइन को चूने की कोशिश नहीं हुई एक बार हुई थी बस वह भी बहुत कम समय के लिए चोटे से समय के लिए 292 तक गया था लेकिन वहाँ से इसको वापस आना पड़ा इसका क्या कारण था दो कारण है इसके एक तो कमपनी का जो आप देखेंगे तो सीधा सीधा में हम मैं बात करो तो बहुत जादा अच्छा परफॉर्मेंस कल के दिन नहीं था और उपर से मार्केट जब गिरा तो यहाँ पे दो बार देखिए तो फ्लक्टुएशन आता नजर आ रहा है दो मेडियन के बीच में टू नैंटी का था मेडियन और टू एटीएट का इस मेडियन के बीच में जब फ्लक्टुएशन आया तो यहाँ से आप देखेंगे तो दो तीन बार अपर बॉटम का सपोर के बाव जोडभी ये पूरी तरीविसी गिरता गया जब गिर रहा है इसका मतलब क्या है यह बहुत ज़ल्दी उच्छाल मारने वाला हैं इसका मतलब यह कि इस कमप्वाद McMahon अभी बहुत अच्छा खासा एक आपको नजदिक समय में शायद ये तीन से चार दिन में आपको बहुत बड़ा इस कम इस शेयर में आपको उच्छाल नज़र आने वाला है ये बात तो तैह है अगर आप इसमें निवेश करना चाहते है कम समय के लिए वायो कॉन में तो आपका निवेश ये टार्गेट आपका कितना होना चाहिए तो देखे सीधा सीधा बात करते है तो आपका टार्गेट होना चाहिए 310 का जो आपको शायद आसानी से दो महिने के अंदर ही आपको य लेते हैं जो आपको आसानी से तीन साल हम पाच साल के बारे में वेट नहीं करेंगे तीन साल की बात करते हैं तीन साल में आपका ये टार्गेट पूरा भी हो जाएगा रोज मैं आपके लिए पचास नए वीडियो लाता हूँ अलग-अलग शेयर पे तो सब चैनल को सब्सक् करता है।